हेलो दोस्तों, फिर एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं इतिहास, ठीक है, जिसका एक अध्याय जिसका नाम है हड़प्पा सभ्यता। ये जो हड़प्पा सभ्यता ना बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी क्लास के लिए, ट्वेल्थ में हो या आप किसी कंपटीशन एग्जाम में हो, ठीक है ना। हड़प्पा सभ्यता से सभी है ना एग्जाम में सवाल पूछ ही जाते हैं। तो चलिए हम लोग हड़प्पा सभ्यता से समथिंग पैंतालीस ऑब्जेक्टिव को देखते हैं जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आज का सबसे पहला ऑब्जेक्टिव आपके सामने में ये रहेगा, आ, निम्न में से किसने मोहनजोदड़ो की उत्खनन की, ठीक है ना। मोहनजोदड़ो की उत्खनन किसने किया? तो आपको याद रखना है राखलदास बनर्जी ने। किसने करवाया था उत्खनन? राखलदास बनर्जी ने, समथिंग 1921 ईस्वी में करवाए थे, ठीक है। चलिए तो आज का हम लोग दूसरा सवाल को देख लेते हैं। तो आज का सेकेंड सवाल आपके सामने में आएगा, किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के वासियों को नहीं था, ठीक है। तो याद रखिएगा जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उनको सोना का, चांदी का, तांबा का ज्ञान था, लेकिन लोहा का ज्ञान नहीं था। तो दूसरा का आपका यहाँ पे सही आंसर सी हो जाएगा। चलिए आप लोग तीसरा पे ध्यान दीजिएगा। तो आज का तीसरा सवाल रहने वाला है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। हड़प्पा, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन का आपका सही आंसर डी हो जाएगा, ठीक है ना। हड़प्पा है ना किस नदी के किनारे स्थित है, तो आपको याद रखना है रावी नदी के किनारे स्थित है। चलिए आज का चौथा सवाल देखिए आप लोग। तो आज का चौथा सवाल रहेगा, कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई, ठीक है ना। कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई, तो आपको याद रखना है कलिंग की लड़ाई ना दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में लड़ा गया था, ठीक है ना। अशोक अर्थात मगध के राजा अशोक और कलिंग के महाराज के बीच में लड़ा गया था, ठीक है। चलिए तो आज का पांचवा सवाल आप लोग देख लेंगे। तो आज का पांचवा सवाल रहेगा, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, आपको याद रखना है हड़प्पा सभ्यता जो है ना कांस्य युग की सभ्यता है। किस युग की सभ्यता है, तो कांस्य युग की सभ्यता है। तो आज का छठा सवाल आपके सामने में आने वाला है, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब है, ठीक है। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब क्या होता है, तो मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब होता है मृतकों का टीला। क्या होता है? मृतकों का टीला होता है। चलिए तो आज का सातवां सवाल देखेंगे आप लोग। आ, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो आपको याद रखना है कनिंघम। क्या याद रखना है? कलिंग, कनिंघम, ठीक है ना। अर्थात आपको याद रखना है अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। तो सात का सही आंसर आपका बी होने वाला है। चलिए आप लोग आठवां सवाल पे ध्यान देंगे अब। तो आपके सामने में आठवां सवाल ये आने वाला है, हड़प्पा उत्खनन किया था, ठीक है ना। हड़प्पा उत्खनन किसने किया था? तो याद रखेंगे आप लोग, है ना, दयाराम सहनी। किसने करवाया था? दयाराम सहनी ने करवाया था। चलिए नौवां सवाल देखेंगे आप लोग। तो नौवां सवाल रहेगा, कालीबंगा कहाँ स्थित है, ठीक है। तो कालीबंगा जो है ना वो कहाँ पे स्थित है? राजस्थान में। कहाँ पे स्थित है? तो राजस्थान में स्थित है। चलिए दसवां सवाल देखिए, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना है ना किस नदी के संगम पर की गई की गई है? पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस नदी के संगम पर की गई है? तो गंगा, सोन पुनपुन, है ना, इस नदी के संगम पर की गई है। तो दस का डी हो जाएगा। आइए ग्यारह पे बात करते हैं। हड़प्पा सभ्यता की मोहरें किस चीज़ की बनी थी, ठीक है ना, तो याद रखिएगा सेल खरी, किसका बना था? सेल खरी का बना था, ठीक है। चलिए बारह पे देखिएगा, तो बारह में दिया है बनावली किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो बनावली जो है ना बाबू रे हरियाणा में स्थित, कहाँ पे स्थित है? तो हरियाणा में, ठीक है। आइए तेरह पे बात करते हैं। हड़प्पा संस्कृति आधारित थी, है ना, व्यापार पर। हड़प्पा संस्कृति किस पर आधारित थी? तो व्यापार पर आधारित थी। चौदह पे ध्यान दीजिएगा, हड़प्पा सभ्यता के लोग उपासना करते थे, है ना, किनकी उपासना करते थे? मातृ देवी की उपासना करते थे। किसकी उपासना करते थे? मातृ देवी की। तो चौदह का सी हो जाएगा। आइए पंद्रह पे ध्यान दीजिए, हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या है, ठीक है। तो हड़प्पा जो सभ्यता थे ना वो कैसी सभ्यता थी? तो एक शहरी सभ्यता थी, ठीक है ना। हड़प्पा के लोग है ना नगर का निर्माण करते थे, अर्थात शहर का निर्माण करते थे, और वो वहीं पे ज़्यादातर रहना पसंद करते थे। आइए सोलह में बात करते हैं, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है, ठीक है ना। तो हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा नगर है ना वो मोहनजोदड़ो है, ठीक है ना। और मोहनजोदड़ो पर एक विशाल स्नानागार भी है, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। आइए सत्रह पे हम लोग बात करते हैं अब। तो आज का सत्रह नंबर सवाल आपके सामने में आएगा, हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी, क्या थी? नगर योजना व वास्तुकला, नगर योजना व वास्तुकला, ठीक है। तो सत्रह का फिर आपका आंसर ए जाने वाला है। अठारह पे ध्यान दीजिएगा, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था, ठीक है ना। हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन कैसा था? नगर पालिका। क्या हो जाएगा? नगर पालिका हो जाएगा। उन्नीस पे ध्यान दीजिएगा, हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे? तो हड़प्पा सभ्यता के पतन के विदेशी आक्रमण, प्राकृतिक कारण, मानवीय कारण, बाढ़, भूकंप, ये सब माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे उन्नीस का फिलहाल आपका डी चला जाएगा। आइए बीस पे बात करते हैं हम लोग। हड़प्पा सभ्यता के स्थल, हड़प्पा सभ्यता के स्थल से स्त्री के गर्भ से पौधा निकलता दिखता है ना, कहाँ से दिखता है? तो हड़प्पा से दिखता है। कहाँ से दिखता है बच्चों? हड़प्पा से दिखता है। तो बीस का फिलहाल सी होने वाला है। आइए हम लोग ट्वेंटी वन पे बात करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों में सर्वप्रथम किस स्थल का उत्खनन हुआ था, ठीक है। तो याद रखिएगा सबसे पहले हड़प्पा, है ना, हड़प्पा का वो हुआ था, उत्खनन हुआ था। बाईस पे दिया है आप लोग का, सिंधु घाटी सभ्यता में गोदी बाड़ा का प्रमाण कहाँ से मिला है, ठीक है ना, तो लोथल से मिला है ना। कहाँ से मिला है गोदी बाड़ा का प्रमाण? तो लोथल से मिला है। चलिए तेईस पे ध्यान दीजिएगा आप लोग, आ, किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है ना, तो मोहनजोदड़ो से क्या मिले हैं? सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं। चौबीस पे ध्यान दीजिएगा, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है ना, तो मोहनजोदड़ो जो बसा है ना बाबू रे सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है। पच्चीस पे ध्यान देंगे, लोथल कहाँ स्थित है? तो लोथल वर्तमान में गुजरात में स्थित है, ठीक है। चलिए छब्बीस पे ध्यान दीजिए, प्राचीन इतिहास का निर्माण किया गया है ना साहित्य के आधार पर, विदेशी यात्रियों के विवरण के आधार पर, तो ये पुरातात्विक अवशेषों के आधार पर इनमें से सभी, तो यहाँ पे हो जाएगा इनमें से सभी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग अब बात करेंगे बच्चों, आ, हम लोग अब बात करेंगे कहाँ पे, सत्ताईस नंबर पे बात करेंगे। चलिए सत्ताईस पे सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा।
गंदे पानी को निकासी की समुचित व्यवस्था सर्वप्रथम किस सभ्यता में देखने को मिलती है, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो ये सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा सिंधु घाटी सभ्यता में देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए सिंधु घाटी सभ्यता का जो जल निकास प्रणाली था ना बहुत ही सुंदर था, ठीक है ना। चलिए अट्ठाईस पे ध्यान देंगे, कालीबंगा किस नदी के किनारे अवस्थित था, ठीक है। तो ये जो है ना अवस्थित है कहाँ पे, आ, सरस्वती नदी पे स्थित है, याद रखिएगा। उनतीस पे ध्यान दीजिए, सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था, बंदरगाह नगर कौन था, तो लोथल था। कौन था, लोथल था, ठीक है ना। तीस पे ध्यान दीजिए, सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिलती है, ठीक है ना, तो मोहनजोदड़ो से क्या मिलती है, नर्तकी, मतलब डांस करते हुए एक मूर्ति का फोटो मिलता है, चित्र मिलता है, मूर्ति मिलता है। इकतीस पे ध्यान दीजिए, सिंधु सभ्यता का किस देश के साथ व्यापारिक संबंध नहीं था, ठीक है ना, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा चीन के साथ क्या था, संबंध नहीं था। बत्तीस पे ध्यान दीजिए, सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे, है ना, सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे, इसका आंसर हो जाएगा पशुपति महादेव, पशुपति महादेव। तैंतीस पे ध्यान दीजिए, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान मृतकों का टीला के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना, तो मोहनजोदड़ो को क्या माना जाता है, मृतकों को टीला, मतलब जहाँ पे मरे हुए लोग को दफनाया जाता है ना उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मृतकों को टीला, मतलब मोहनजोदड़ो उसी को कहते हैं। चौंतीस पे ध्यान दीजिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल सिंध का बाग कहा जाता है, ठीक है ना, सिंध का बाग किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा सिंध का बाग मोहनजोदड़ो को ही कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए पैंतीस पे ध्यान दीजिए आप लोग सारे बच्चे, तो पैंतीस पे क्या दिया है, सिंधु सभ्यता में समाज का स्वरूप था, कैसा स्वरूप था, ठीक है ना, तो याद रखिएगा मातृत्वात्मक स्वरूप था, ठीक है। चलिए छत्तीस पे ध्यान देंगे, सिंधु घाटी सभ्यता किसके समकालीन नहीं मानी जाती है, ठीक है ना, किसके समकालीन नहीं मानी जाती है, चीन की सभ्यता के समकालीन नहीं मानी जाती है। चलिए अब सारे बच्चे सैंतीस पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना, तो देख सकते हो आपको सैंतीस में क्या दे रखा है, आ, सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस किस आकार का था, ठीक है ना, तो ये जो सिंधु सभ्यता था ना ये त्रिभुजाकार था, याद रखिए कैसा था, त्रिभुजाकार था। चलिए अड़तीस पे ध्यान दीजिए, किस सिंधु स्थल में महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया है ना, एक साथ कहाँ पे दफनाया गया है, तो राखी गढ़ी में दफनाने का अवशेष मिलता है, ठीक है ना। उनचालीस पे ध्यान दीजिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी, कौन थी, जुड़वा राजधानी, ठीक है, तो याद रखिएगा हड़प्पा मोहनजोदड़ो, ये क्या था, जुड़वा राजधानी था। चालीस पे ध्यान दीजिए, राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले थे, ठीक है ना, तो उन्नीस सौ बाईस में। कब मिले थे, उन्नीस सौ बाईस में मिले थे। इकतालीस पे ध्यान दीजिए, हल से जूते खेत के साक्ष्य कहाँ मिले हैं, ठीक है ना, तो कालीबंगा में। कहाँ पे मिले हैं, कालीबंगा में मिले हैं। बयालीस पे ध्यान दीजिए, पशुपति महादेव की मुहर में निम्न में से कौन सा जानवर नहीं पाया गया, ठीक है ना, कौन सा जानवर नहीं पाया गया, तो शेर नहीं पाया गया, जबकि हाथी, बाघ, भैंस ये सब पाया गया है। तैंतालीस पे ध्यान दीजिएगा, किस स्थान से शतरंज की तरह के खेल के प्रमाण प्राप्त हुए, ठीक है ना, तो लोथल से क्या मिला है, शतरंज के खेल का प्रमाण मिला है। चौवालीस पे ध्यान दीजिएगा आप लोग, राय बहादुर दयाराम सहनी है ना ने कहाँ उत्खनन करवाया था, कहाँ उत्खनन करवाया था, तो हड़प्पा में करवाया था। पैंतालीस पे ध्यान दीजिएगा आप सारे बच्चे, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के पहले डायरेक्टर जनरल कौन थे? इसके पहले जो डायरेक्टर थे वो कौन थे? कनिंघम। कौन थे? कनिंघम, कनिंघम थे। तो आज का ये लास्ट, लास्ट वीडियो आपका रहेगा। हड़प्पा सभ्यता में अग्निकुंड कहाँ पाई गई थी, ठीक है ना? कालीबंगान में। कहाँ पाई गई थी? कालीबंगान में, ठीक है ना। यदि आप class 12th में होंगे तो ये आपको लिए तो इंपॉर्टेंट होंगे ही, और साथ में आपका जितना भी चैप्टर होगा ना, ठीक है ना, इतिहास का, मैंने सारा का ऑब्जेक्टिव है ना, ये देख सकते हो यहाँ पे है, और मैं सारे का एक एक करके वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना। और आप सारे लोग जो भी चैनल पर पहली बार आएंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है ना, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर दीजिएगा, और अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। यदि आपको ये पूरा पीडीएफ चाहिए ना तो आप व्हाट्सअप पे ले सकते हो, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर लिख देता हूँ, इस व्हाट्सअप नंबर पे आप हाई लिख के भेजोगे और साथ में 12th लिख देना तो आपको ये वाली पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है ना। पचासी जीरो सात सौ छियासी तीस इकसठ पे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग यहीं पे करते खत्म। Bye bye.